हम लोग बात करें हमारे डेली करेंट प्रेस सेशन की जो सुबा चार बज़े वैलेबल हो जाता है हमारे दोनों चानल्स पिनेकलर फ्रेंटियर आई-एस पर आज की तारीख है चार अक्टूबर 2022 दोनों चानल्स को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके हमारी दो वेबसाइट से साथ ही साथ पर डेली वीडियो पीडियाफ एंड वंथली मागजीन आप हमारे टेली ग्राम हैंडल्स फ्रेंटियर आई-एस और सेस जल्पनेकल ओन लाइन को जोईन जरूर करें स्टार्ट करेंगे प्रिवेस स्कूल्स के साथ मैं आपसे पहला क्वेस्चिन पूछा था कि चीफ आउड डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे न्युक्त किया गया है करेक्ट आंसर था एल जी अनिल चोहान और दूसरा क्वेस्चिन पूछा था कि साउधियर आपके पूरसकार किसने जीता है करेक्ट आंसर है स्रिष्टी बक्षी डिटेल्स देख लो तो मार्केटर से भहिला दिकार कारेकरता बनी स्रिष्टी बक्षी को लिंग अधारित हिंसा का सामना करने और सार्वजनिक स्थानों पर सुरक्षित पहुच की वकालत करने के लिए प्तराष्टी ए एस्डीजी कारेवाई अभ्यान एक स्वस्त ग्रह पर अधिक स्थाई भविश्य की दिशा में कारेवाई करने के लिए लोगों को मोबिलाइस इंस्पायर और कनेक्ट करने की फैल की मांग करता है अन्य पूरसकर विजेता है तो आज आई टोल्डी उसकी इंस्पायर कैटेगरी में फिलिपिन में मासुंगी जियो सर्व में भूले हुए वाटरशेट के भविश्य को फिर से लिखने वाले युवाउं को सम्भानित करने के लिए दम मासुंगी स्टोरी और कनेक्ट श्रेनी में साइप्रस इनो यहां तर स्वीर में देख लीजि पूल फॉर्म है वॉर्ल इंटेलैक्च्वल प्रॉपर्टी और्गनाइजेशन तो विश्व बौदिक संपदा संगठन के ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत 40 स्थान पर पहुँच गया है यह साथ साल में 41 स्थानों की बड़ी चलांग है तुद्जल लेंड लग और निर्याद जटलता दवारा पेटेंट में अग्रनी है दूसरा स्थान अमेरिका और उसकी बाद स्वीजन डिटेन और नीदर लैंड ने प्राप्त किया नेक्स्ट क्वेशन देखो कॉंग्रेस की वरिष्ट नेता जयंती पटनाय का निधन हो गया उन्हें किस वर्ष राजय सभा के लिए नमांकित किया गया था कर्यक्ट आंसर है 1996 दिचेल्स सेख लो तो वरिष्ट कॉंग्रेस नेता और राष्ट महिलायों की पहली अध्यक्ष जयंती पटनाय का निधन हो गया वह नब्बे वर्ष की थी वह चार बार की सांसत और राष्ट महिलायों की पहली अधियक्ष थी वह उडिशा के दिवंगत मुखे मंतरी जेवी पतनाई की पत्नी थी वह 1981, 1984, 1999 में कटक और बिरहांपू लोगसबक शेत्रों से चुनी गई और 1996 में राजय सभा के लिए नमां उज़ा संयत्र स्थापित किया वैं किस राजय में स्थापित है? वटर शामिल होंगे हिताची स्टेमो और परिवहन घटकों के विकास निर्मान बिकरी और सेवा के लिए जाना जाता है यह सौर उर्जा सेयत्र भारत में सदत उर्जा के ख्षेत्र में अपने नई यात्रा के शुरुवात करेगा हिताची 2050 तक अपने कार्बन उत्थरजन को कम करने और कार्बन न्यूट्रल बनने के लिए काम कर रही है इस सेयत्र के साथ कंपनी हर साल करीब 4000 टन कार्बन डायोकसाइड उत्थ सर्जन को खतम करने में सक्षम होगी यह लगभग डेड़ लाग पेड़ लगाने के बराबर होगा यहां तस्वीर में देख लीजे बा नैशनल पाक में आता है संजे गांधी नैशनल पाक गुगेमल नैशनल पाक टडोबा नैशनल पाक महराश्टर की कैपिटल है मुंबई गवनर है भगत सिंग कोशियारी चीफ मनिश्र एकनात शिंदे नेक्स्ट क्वेस्टन देखो स्वच सर्वेक्षन पुरसकार 2022 में कि प्रथम स्थान प्राप्त किया परेक्ट आंसर है इंदोर डिटेल सेख लो तो स्वच सर्वेक्षन गरामीन 2022 पुरसकार प्रमुक मात्रात्मक और गुनात्मक स्वच भारत मिशन ग्रामीन मानको और ग्रामीन समुदाय की स्वच्टा की सिती में सुधार के लिए उनके प् प्रामिलाड़ू तिस्थान पर रहा छोटे राज्य और केंदि शास्तपरदेश अंदेमानो निकोबार ने पहला स्थान हासिल किया उसकी बाद दादर और नगर हवेली और दमन और दीव और सिक्कीम ने दूसरा स्थान हासिल किया नेक्स क्याटिगरी है सिटी यानी शह तो मध्यर प्रदेश के इंदोर शहर को लगातार छटे वर्ष पूरे भारत में सबसे स्वच शहर घोशित किया गया है जिसमें सूरत और नवी मुंबई अगले दो स्थान पर है राष्टपदी द्रौपदी मुर्मू ने पुरसकार प्रदान किये यहां तस्वीर में देख पना नाशनल पार्क पेंच नाशनल पार्क और बंदवगर नाशनल पार्क मध्यप्रदेशी क्यापिटल है भूपाल गवर्णर है मंगुबाई चगनबाई पटेल चीफ मनिश्टर शिवराग सिंग चोहान वर्ल हैटेस साइट्स में आता है बुद्धिस मॉनुमेंट्स नेक्स्ट क्वेस्टन देखो भारतिय डेटा सुरक्षा परिशत के रूप में किसे न्युक्त किया गया है और एक अक्टूबर से इस पत पर कारे करना शुरू कर दिया है भारतिय डेटा सुरक्षा परिशत बोर्ड की एक चैन समिती जिसका नेत रेत्व वर्तमा नधियक्ष राजेंद्र एस पवार भारतिय डेटा सुरक्षा परिशत के पूर्व अधियक्ष डॉक्टर एन बालफिष्णन नासकॉम के अधियक्ष और बोर्ड के अन्य सदस्य उन्हें फैसला किया वहस की नीव से DSCI का हिस्सा रहे हैं और उन्हें दूर संचार बुन्यादी धांचे सूचना सुरक्षा और IT परिवर्तन में 27 से अधिक वर्षो का अनुभव है उन्होंने राम वेद श्री से पदभर संभाला जिन्होंने 6 साल से अधिक समय तक DSCI का नेत किया गया इबर क्वेश्चन वापस से चेक करते हैं तो विनायक गोट से करेंट CEO बनाए गए हैं राजेंद्र एसपवार DSCI के चेर्मैन है राम वेद श्री को रिप्लेस किया गया है और अजनीत कोहली ब्रिटैनिया के CEO बनाए गए हैं यहां विनायक गोट से को तस्वीर में देख लीजें नेक्स्ट क्वेस्टन देखो राष्ट्रे पेंचन प्रणाली दिवस एन्पेस दिवस कब मनाया गया करेक्ट आंसर है एक अक्टूबर को डिटेल्स तेख लो तो भारतिर नागरिकों के बीच पेंचन और सेवन रिती योजना को बढ़ावा देने और स ऐन्पेस दिवस का अभ्यान को देश्य सभी नागरिकों दोनों काम काजी पेशवरों और स्वरोजगार पेशवरों को पेंचन कोश बनाने और सेवन रिती के बाद वितें रूप से सुरक्षित भविषपराप्त करने के लिए प्रत्साहित करना है एक पहल के हिस्से के र के जीवन को चिंता मुक्त बना सकता है इस अफसर पर के फिंटेक ने प्यूचर आरेस नामक एक नई कॉर्परेट एंपेस पहर शुरू की प्यूचर आरेस को देश कॉर्परेट करमचारियों को न्योकताओं के दर्ड को कम करते हुए राश्ट्रे पेंचिन योजना को समझ और उसमें नमांकन करने में मदद करना है यहां पर में अंतराश्ट्य दिवस एक उक्टूबर को मनाया जाता है बदलते डुनिया में व्रत वियक्तियों को देखा रिखने जाता है नेच्ट क्वेस्टन देखो किस प्रजाती से संबंदित है करेक्ट आंसर है कैटफिश दिठेल्स तेख लू तो मैटूर बांध के पास कावेरी नदी में एक नई खाद कैटफिश प्रजाती की खोच की गई है जिसका नाम पंगेसियस इकारिया पी इकारिया है भारती क्रिशय नुसंथान परिशत के नुसार जिसने प्रजातियों की खोच की यह पंगेसियस जीनस से संबंदित है इस प्रजाती का नाम दू बुक में पंजिकृत है नई प्रजाती कैटफिश की अन्य प्रजातियों से लग है इसकी छोटी गोलाकार वोमरीन और पेलेटिन टूथ प्लेट्स लंबी मेक्जिलरी और मेंडीबुलर बार्बल्स अधिक कशेरुक और छोटे दुम के पेंडुकल गहराई जलिये क्रिशी और जंगली कबजा मत्से पालन में कैटफिश का उच वेवसाइक मुल्लिया है नई प्रजातियों की खोज इस मचली के प्रबंदन सन्रक्षन और उप्यों की रनीती को बहतर बनाने में मदद करती है यहां तस्वीर में देख लीजे नेक्स्ट क्वेस्टन है इंडिया मुबाइल कॉंग्रेस 2022 के छटे संसकरन में फाइवजे सेवाओं का शुभारम किस ने किया करेक्ट आंसर है नरेंद्र मोदी डिठेल्स तेक लो तो नई दिली के प्रगर्टे मैदान में आयोजित इंडिया मुबाइल कॉंग्रेस 2022 के छटे संसकरन में प्रधान मंती नरेंद्र मोदी दवारा फाइवजे टेलीफोनी सेवा शुरू की गई थी भारत में फाइवजे सेवाओं को चरनबा तरीके यानि फेस्ज मैनर से शुरू किया जाएगा शुरुआत में से पुरे भारत के 13 शहरों में लॉंच किया जाएगा इनमें दिल्ली, बैंगलूरू, मुंबई, चन्नाई, एहमदाबाद, चंदिगर, गांधी नगर, हैदराबाद, कॉलकता, लखनव, पूने, जामनगर और गुरुग्राम शामिल है चन्नाई, मुंबई, दिल्ली और कॉलकता जैसे महतोपून मेट्रो शहर फाइवजी सेवा प्राप्ट करने वाले पहले व्यक्ति होंगे रिलाइंस जियो दिवाली तक रोल आउट करने की योजना बना रही है दिसंबर 2023 तक देश के बाकी हिस्सों को अगली पीडिका नेटवर्क प्राप्ट हो जाएगा यहां तस्वीर में देख लीजे लास्ट क्वेस्चन है आज के सेशन के लिए किस राज्य केंदिशासित प्रदेश के सरकार ने वायू प्रदूशन से निपटने के लिए शीत कालिन कारे योजना यानि विंटर आक्शन प्लैन का नावरन किया है तो वायू प्रदूशन से निपटने के लिए दिल्ली सरकार दुवार एक शीत कालिन कारे योजना का नावरन किया गया तो यह 15 पॉइंट का डेली विंटर आक्शन प्लैन एक ब्लू प्रिंट के तरह आक्ट करेगा जो नैशनल कापिटल में एर पॉलिशन का ड्रेस करेगा इस योजना में विशेश अवधी के दुरान प्रदूशन की मात्रा और उसकी स्तोत्र पर एक अधियन करने के लिए आयाटी कानपूर के साथ सहयोग करना शामिल है प्रदूशन का स्तोत्र वाहन पराली जलाना और उद्योगिक प्रदूशन हो सकता है पूसा संसांद वरविकसित बायो डी कंपोजर के उप्योग से पराली जलाने में कमी आएगी यह उन किसानों को मुफ्त में वित्रित किया गया है जो फसल के अफशेशों को जलाने के बजाए फसल के तने पर स्प्रे करते हैं दस साल से अधिक पुराने डीजल वाहनों और पंद्रा वर्षों से अधिक समय से उप्योग में आने वाले पेट्रोल वाहनों के लिए प्रदूशन नियंतरन पी उसी प्रमान पत्र के तहत भानों का निरिक्षन किया जाएगा दिल्ली सरकार की और से 6 अक्टूबर से धूल रोधी प्रदूशन अभियान चलाया जाएगा परियावरेन मित्र के रूप में पंजीकृत स्मय सेमको को परियावरेन सनक्षन के बारे में जगरुकता बढ़ाने में शामिल किया जाएगा विकली बात कर लेते हैं आज की सेशन की सामरी की तो UN SDG Action Awards में चेंज में कर अवोर्ड स्रिष्टी बक्षी ने जीता है वीपो की Global Innovation Index में इंडिया का रैंक है 40 सीनियर कॉंग्रेस लीडर जयनती पतनाय का निधन हो गया उन्हें 1996 में राजय सभा के लिए नॉमिनेट किया गया था किताचे स्टेमो महराश्ट्र में अपना पहला सोलर पावर प्लांट इंस्टॉल कर रहा है स्वच सर्वेक्शन अवार्ड्स 2022 में फर्स्ट पुजिशन हासिल किया इन दोर ने यहां बात हो रही है सिटी काटेगरी की डेटा सेक्योरिटी कांसल अफ इंडिया के सीओ बने है विनायक गोड से नाशनल पेंशन सिस्टम दिवस एक अक्टूबर को मनाया जाता है पेंगासियस इकारिया कैटफिश के एक स्पीशिज है फाइव जी सर्विसिस को इंडिया मुबाइल कॉंग्रेस 2022 के 6 एडिशन में हमारे प्राइम निशन अरेंद्र मोदी जी ने लौंच किया और एर पॉलिशन से निपटने के लिए दिली सरकार्निक विंटर आक्शन प्लान अन्वील किया बात कर लेते हैं आज के सेशन के कुछ स्वाद अडे कि आपका पहला क्वेस्टिन है भारत के अगले टॉने जनरल के रूप में किसे न्युक्त किया गया है और आपका दूसरा क्वेस्टिन है अंतराश्य नुबाद दिवसकब मनाया जाता है दोनों क्वेस्टिन हमारे प्रीवेस सेशन से हैं इन के सांसे नहीं आएगो तुनको चेक कर लेना दोनों चानल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि मारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके हमारी दोनों वेबसाइट और टेलिग्राम हैंट को जोईन जरूर करना है यहां मैं आड करना चाहती हूँ कि बहुत सारा डेटा हम लोग PPTs में आड नहीं कर सकते हैं अफ्कॉस ड्यूटी शॉर्टेज ओफ स्पेस इसलिए वेबसाइट और टेलिग्राम हैंट्स को जोईन जरूर करें ताकि आप इलाबूरेटिड डेटा चेक कर सके वाइंड अप करेंगे सेशन को thank you so much I'll see you in my next session